haryana प्रदेशाध्यक्ष udaybhan की कमेटी पर बवाल, हाईकमान की कमेटी के बाद किए कारनामे पर विरोध में उतरे कांग्रेसी। हारे हुए सदस्यों को लेकर बनी कमेटी में फंसे udaybhan, हराने वालों पर हार की जाँच करने के उठे सवाल। और खुले में आई congress की congress से लड़ाई।
बीमारी यही है कि जिन लोगों की कमियाँ हैं उन्होंने अपना एक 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 करके बंदे बैठा दिए इसमें, ताकि उनका नाम ना आए। तो जब असलियत को ही सामने नहीं आने दोगे, सुधार कैसे होगा?
congress के लिए अब मैं क्या बोलूं, अब जो हारे हुए खुद हैं वही कमेटियाँ बना रहे हैं, तो आप समझ सकते हो इन कमेटियों का क्या अंजाम होगा।
तो उन्होंने हार के कारण जाने, आप क्यों हारे, क्यों हारे। तो एक ने कहा कि जी आप कहाँ से एमपी हैं? कहने मैं तो हार गया। तो बोला तू अपनी हार का कारण बता देना। जो आदमी दूसरों की हार के कारण ढूंढ रहे हैं वो तो खुद हारे हुए हैं।
haryana विधानसभा चुनाव में congress की हार के जिम्मे से बचने की कश्मकश जारी है। अब haryana प्रदेशाध्यक्ष udaybhan ने अपनी और अपने आका की हार की तोहमतों पर जान बचाने के लिए गठित की गई कमेटी ही उलट पड़ती नजर आ रही है। इस कमेटी के विरोध में उतरे कई कांग्रेसी तय किए सदस्यों को हार पर उनसे मन की बात जानने के इंतजार में है। इनमें congress नेता शमशेर सिंह गोगी ने हारे हुए ही हार की जाँच करने वालों पर तंज कस दिया है।
मैं कहूँगा अगर वो आठ के आठ आदमी आएँगे तो मैं कहूँगा कि रिकॉर्डिंग लगाओ और मेरा बयान नहीं, अभी मैं पहले नहीं बताऊँगा ना, ये पार्टी मतलब उसकी मंच की बात है, वो बात पार्टी पे जब बता दूँगा तब आपको बता दूँगा। देखो करण दलाल तो बड़ी आदमी है, लेकिन वो मेरी तरह वो भी इलेक्शन हारा हुआ है, तो हाल चाल तो वो पूछेगा जो ना इलेक्शन लड़िया ना हारिया। हम हारे हुए तो कह ही रहे हैं भी हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ ये हुआ है, और हम क्या करेंगे। बीमारी यही है कि जिन लोगों की कमियाँ हैं उन्होंने अपना एक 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 करके बंदे बैठा दिए इसमें, ताकि उनका नाम ना आए। तो जब असलियत को ही सामने नहीं आने दोगे, सुधार कैसे होगा। जिन्होंने कभी अध्यक्ष की जिम्मेदारी नहीं निभाई उन्होंने बनाया। नहीं, मैं इससे सेटिस्फाई नहीं। और भी बहुत सारे लोग हैं पार्टी में, कहीं कमी है, कोई एक आधा आदमी वो भी रख लेते जो ओपनली विरोध कर रहे हैं, कैप्टन अजय सिंह को रख लेते, चौधरी बरिंदर सिंह को रख लेते, इतने पुराने आदमी हैं। बहुत सारे लोग हैं जिनको ज़िंदगी का एक्सपीरियंस है। इसमें प्रदेश अध्यक्ष भी हाई कमांड ने बनाना है। हाई कमांड जिसको बनाएगी, अगर वो पार्टी को मजबूत करने के लिए बनाएगी या किसी को सेटिस्फाई करने के लिए, किसी की ईगो सेटिस्फाई करनी है, किसी का चेहरा दिखाने के लिए, टेम्परेरी काम चलाने के लिए, तो वो हाई कमांड की मर्जी। दीपक बावरिया जी का रोल आप हमेशा ही देख लो, कभी भी पार्टी को एक करने का जनरल सेक्रेटरी का काम होता है कोऑर्डिनेशन बैठा के रखना, पार्टी को एक करना। और उन्होंने तो इस तरीके से काम किया कि जैसे bjp ने उनकी ड्यूटी लगाई थी कि रहने को बर्बाद करो। मैं, मैं अपने लेवल पे मेरे को ऐसे लगता है कि उन्होंने भी वही काम किया जो bjp चाहती थी।
भुगतना पड़ेगा।
तो हम तो हाई कमांड के साथ पहले भुगत लिया, इससे बड़ा क्या खमियाजा होगा। जब congress ही congress से लड़ेगी, bjp से इलेक्शन ही नहीं लड़ेगी तो कौन जीतेगा। congress का सुधार होगा, ये मेरा विश्वास है, क्योंकि भगवान के घर में देर हो सकती है, अंधेर नहीं हो सकता। काठ की हांडी कभी कभी चढ़ती है।
चर्चा इस बात की भी है कि जब हाईकमान ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी गठित करके haryana के सभी नेताओं से उनका पक्ष जानने के बाद अपनी report सौंप दी है, तो इसके बाद खुद चुनाव लड़ने और हारने के बाद अब हार की कौन सी गहराई नापने के लिए निकले हैं। कहा जा रहा है कि प्रदेशाध्यक्ष का यह कारनामा हाईकमान के समक्ष बेहद उल्टा पड़ने वाला है। चर्चा यह भी कि हाईकमान की नज़र में हार का ठीकरा sailja गुट के सिर पर तब्दील करने की मंशा से इस नई कमेटी का गठन किया गया है। चर्चा यह भी कि हाईकमान की नज़र में हार का ठीकरा sailja गुट के सिर पर तब्दील करने की मंशा से इस नई कमेटी का गठन किया गया है, जिसमें खास तौर पर हुड्डा गुट के वे सभी हारे हुए उम्मीदवार शामिल किए गए हैं, जिनमें अधिकांश बीस हजार मतों से अधिक से पराजित हुए हैं। इसके अलावा इस कमेटी की पारदर्शिता पर लगातार सवाल उठने लगे हैं। प्रदेशाध्यक्ष udaybhan की इस नई कमेटी को एक सप्ताह में report सौंपने के लिए कहा गया है, जिस पर hisar, सिरसा और अंबाला लोकसभाओं की विधानसभा सीटों से हारे हुए congress नेताओं का कमेटी के सदस्यों का बेताबी से इंतजार है।
गुटों में बटी congress के भीतर ही यह चर्चा परवान पर है कि हार के कारणों को sailja गुट और ईवीएम पर डालकर हुड्डा गुट को तोहमतों से बचाने की ये कोशिश है, जो सिरे चढ़ने को भी नकारा जा रहा है। फिलहाल तेरह नवंबर से haryana के विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू होने जा रहा है। प्रदेशाध्यक्ष udaybhan की इस कमेटी के जरिए प्रतिपक्ष नेता के लिए हाईकमान पर दबाव बनाने के नजरिए से भी इस कमेटी को देखा जा रहा है। इसके बावजूद अभी प्रतिपक्ष नेता की घोषणा के आसार बेहद कम दिखाई दे रहे हैं। महाराष्ट्र के चुनाव के बाद ही 23 नवंबर के बाद haryana में संगठन को लेकर हाईकमान से उम्मीद की जा सकती है। अब देखना यह कि congress प्रदेशाध्यक्ष udaybhan की ये आठ सदस्यीय कमेटी कौन सा गुल खिलाने वाली है। हाईकमान की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के बाद बनाई गई इस कमेटी की report udaybhan किसे सौंपने वाले हैं और इसका असर क्या होने वाला है, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर साझा करें। Pageatnoon चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया ज़रूर करें। शुक्रिया।